Hey everyone, thank you so much for joining in. Guys, Facebook ad series की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे location targeting के जो जो ऑप्शंस हमें मिलते हैं Facebook Ads पर, उन सब के बारे में। प्रीवियस वीडियोस में हमने डिस्कशन किया था कि जब भी आप फेसबुक पर एड कैंपेन बनाएंगे तो आपको कुछ बेसिक चीज़ों की रिक्वायरमेंट होगी, बेसिक आपको होमवर्क करना होगा। उसमें से एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है location. गाइस, Facebook Ads में किसी भी टाइप के पेड एडवर्टीजमेंट में location बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है, क्योंकि आपका एड किसी भी ऑब्जेक्टिव के साथ हो, चाहे वो सेल्स हो, कन्वर्जन हो, अवेयरनेस हो, लेकिन अगर आपने पर्टिकुलर location को सेलेक्ट नहीं किया है या किसी भी location को सेलेक्ट नहीं किया है तो होगा क्या, अल्टीमेटली आपका जो बजट है वो ज़्यादा बर्न होगा अगर आप बड़ा एरिया चूज करते हैं। तो location आपको सेलेक्ट करनी होगी कि कौन सी पर्टिकुलर टारगेट ऑडियंस को आप टारगेट करना चाहते हैं और उनकी जो location है, चाहे वो सिटी वाइज हो, स्टेट वाइज हो या फिर कंट्री वाइज हो, वो आपको सेलेक्ट करनी होगी। तो Facebook Ads पर भी इसका प्रोविजन हमें मिलता है। सबसे पहले ये समझ लेते हैं कि कितना बड़ा एरिया हम एक बार में टारगेट कर सकते हैं या कितना छोटा एरिया हम टारगेट कर सकते हैं और किस सिनेरियो में कौन सा पर्टिकुलर ऑप्शन आपके लिए यूजफुल है। तो यहाँ, यहाँ पर आप मेरी स्क्रीन पर देखेंगे तो यहाँ पर location targeting जो फेसबुक एड्स मैनेजर में हमें मिलती है वो कितने बड़े एरिया के लिए मिलती है या फिर कितने छोटे एरिया के लिए आप कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर आप मेरी स्क्रीन पर देखेंगे तो यहाँ पर मैंने कुछ ऑप्शंस को आपके लिए सेग्रीगेट करके रखा है कि अगर आप location को टारगेट करना चाहते हैं तो एक बार में आप बड़े से बड़ा एरिया जो है, वैसे तो पूरा वर्ल्ड वाइड आप टारगेट कर सकते हैं, लेकिन उसमें वो लोकेशंस भी आ जाएगी जहां पर हो सकता है आपके टारगेट ऑडियंस नहीं हो। तो देखिए यहाँ पर सबसे बड़ा एरिया जो आप टारगेट कर सकते हैं वो है कॉन्टिनेंट वाइज। अगर आप चाहते हैं कि आप पूरे एशिया को टारगेट करें, पूरे एशिया में जितनी भी कंट्रीज हैं उनको टारगेट करें एक बार में, तो वो आप कर सकते हैं। और इससे बड़ा भी आप पूरा वर्ल्ड वाइड कर सकते हैं, लेकिन हम एक पर्टिकुलर डिफाइंड टारगेटिंग की बात करें तो उसमें आप कॉन्टिनेंट वाइज जो है वो टारगेटिंग कर सकते हैं, यानी पूरा का पूरा एक जो कॉन्टिनेंट है उसको टारगेट कर सकते हैं। उससे नीचे लेवल पर आए तो आप कंट्री लेवल पर टारगेट कर सकते हैं। आपको चाहिए कि पूरे इंडिया के लोगों को दिखाया जाए या पूरा पर्टिकुलर कोई और कंट्री जो है उसके लोगों को दिखाया जाए, तो आप कंट्री लेवल पर भी टारगेट कर सकते हैं। उसके अलावा आप स्टेट वाइज टारगेट कर सकते हैं। इंडिया में फॉर एग्जांपल राजस्थान में दिखाना है, महाराष्ट्र में दिखाना है, गुजरात में दिखाना है, स्टेट वाइज आप टारगेट कर सकते हैं लोगों को। सिटी वाइज भी कर सकते हैं। अगर आप स्टेट से थोड़ा छोटा एरिया टारगेट करना चाहते हैं तो आप सिटी वाइज, टाउन वाइज ये एरिया भी टारगेट कर सकते हैं। अगर आप उससे भी छोटा एरिया टारगेट करना चाहते हैं तो आप पिन कोड वाइज कर सकते हैं। यस, अगर आपको एक पर्टिकुलर पिन कोड के लोगों को ही टारगेट करना है तो आप कर सकते हैं, वो भी ऑप्शन अवेलेबल है। और पिन कोड से भी छोटा एरिया आप किसी पर्टिकुलर प्लेस को टारगेट कर सकते हैं। मान लीजिए कोई फेमस प्लेस है, जैसे दिल्ली में मान लीजिए मालवीय नगर एरिया है, मालवीय नगर एरिया को जो आप टारगेट करना चाहते हैं, या मान लीजिए कोई पर्टिकुलर रोड है, कोई पर्टिकुलर स्ट्रीट है, उसके लोगों को आप टारगेट करना चाहते हैं तो वो कर सकते हैं। देखिए गाइज, यहाँ पर ब्रॉड से ब्रॉड और छोटे से छोटा ऑप्शन मैंने आपको बताया। इसमें आपका यूज केस कौन सा बनता है ये आपको डिफाइन करना पड़ेगा। मान लीजिए आपके कोई शॉप है, आपकी कोई किराना स्टोर है या आपका कोई कपड़ों का शोरूम है। आप पर्टिकुलर जिस एरिया में वो शोरूम है और अगर आप चाहते हैं कि आपके शोरूम के आसपास के सिर्फ पाँच किलोमीटर या दस किलोमीटर रेडियस के लोगों को ही दिखे, तो आप वो भी फेसबुक पे कर सकते हैं। आप पूरा का पूरा जो पर्टिकुलर उस पिन कोड है, जिस पिन कोड में आपकी शॉप है, उस पिन कोड पर जो लोग हैं उनको दिखाना चाहते हैं वो भी पॉसिबल है। आप पर्टिकुलर सिटी में टारगेट करना चाहते हैं वो भी पॉसिबल है, ठीक है। तो यानी छोटे से छोटा एरिया, आप एक एरिया को टारगेट कर सकते हैं, प्लेस को टारगेट कर सकते हैं, और बड़े से बड़ा जो एरिया है वो आप पूरा का पूरा एक कॉन्टिनेंट या वर्ल्ड वाइड भी जा सकते हैं। तो लिमिटेशन कुछ भी नहीं है, सारे ऑप्शंस यहाँ पर आपको मिलते हैं। यहाँ पर देख लेते हैं कि अब Facebook Ads मैनेजर के अंदर ये ऑप्शन हमें कहाँ मिलते हैं और इसमें कौन-कौन सी चीज़ें, कौन-कौन सी फैसिलिटीज जो है वो हमारे लिए अवेलेबल है। तो हम यहाँ पर आते हैं क्रिएट पर, कोई भी एक कैंपेन ऑब्जेक्टिव हम चूज कर लेते हैं अभी के लिए, फॉर एग्जाम्पल लीड जनरेशन, और कंटिन्यू करते हैं। locationtargeting का जो ऑप्शन है वो आपको एड सेट लेवल पे मिलता है, कैंपेन लेवल पे नहीं मिलेगा। तो हम चलते हैं एड सेट लेवल पे, और एड सेट लेवल पे आने के बाद थोड़ा सा आप स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर आपको जो एक ऑप्शन दिखेगा ऑडियंस का, यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा ऑडियंस का, उसके अंदर सबसे पहले आपको एक ऑप्शन दिखेगा location, यानी आपको जो location है जिसमें आप ऐड दिखाना चाहते हैं वो location सेलेक्ट करनी होगी। अब यहाँ पर देखते हैं कौन-कौन से ऑप्शंस हैं और उनका क्या-क्या मतलब है। तो देखिए बाय डिफॉल्ट सबसे पहले आपको एक ड्रॉप डाउन दिखता है जहां पर चार ऑप्शंस हैं, इनका क्या मतलब है ये मैं आपको समझाऊंगा। उससे पहले थोड़ा सा इसके नीचे यहाँ पर देख लेते हैं। अभी बाय डिफॉल्ट इंडिया सेलेक्टेड है। अगर मान लीजिए आप किसी और कंट्री में बैठ के ऐड चलाएंगे तो हो सकता है उस पर्टिकुलर कंट्री का जो भी कंट्री है वो बाय डिफॉल्ट यहाँ पर सेलेक्ट होगी। तो यानी बाय डिफॉल्ट अभी पूरा का पूरा इंडिया सेलेक्टेड है, हमें पूरा इंडिया टारगेट करना है तो ठीक है, नहीं करना है तो यहाँ से इसको क्रॉस कर देते हैं। अब यहाँ पर कोई भी location सेलेक्ट नहीं है और ये बोल रहा है please add a location for your audience और यूज अ कस्टम ऑडियंस। तो location हम डालते हैं। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे, एक है इंक्लूड और दूसरा है एक्सक्लूड। इसका इंक्लूड का मतलब है कि कौन-कौन से location जो है उनको आप अपनी एड्स की टारगेटिंग में रखना चाहते हैं और कौन सी location को अपनी एड्स टारगेटिंग से एक्सक्लूड करना चाहते हैं। तो पहले बात करते हैं इंक्लूड की, तो इंक्लूड को सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पर location सर्च करते हैं। तो मान लीजिए मैंने location को सर्च किया राजस्थान, मैं स्टेट वाइज टारगेट करना चाहता हूँ, तो मैंने यहाँ पर राजस्थान इंडिया इसको सेलेक्ट किया। जैसे ही मैं कोई भी एरिया सेलेक्ट करूंगा वो जो पूरा सेलेक्टेड एरिया यानी जो उसकी रेंज है वो यहाँ पर एक शेडो एरिया में इस तरह से बन के आ जाएगी, ताकि मुझे पता चले, इवन विजुअलाइज करने के लिए अच्छा रहता है कि भाई ये पर्टिकुलर एरिया जो है वो मैंने सेलेक्ट किया है। और आप यहाँ पर देखेंगे एक राइट का यानी टिक का मार्क आ गया है कि ये जो एरिया है, ये जो location है वो मैंने इंक्लूड कर ली है। अब मान लेते हैं कि मैंने पूरे राजस्थान को टारगेट किया, लेकिन राजस्थान में कुछ ऐसी पर्टिकुलर सिटीज हैं जहां मुझे अपना ऐड नहीं दिखाना है। तो यहां पर मैं क्या करूंगा, इंक्लूड की जगह इसको सेलेक्ट करूंगा एक्सक्लूड, और अब यहां पर location जो है वो सेलेक्ट करूंगा। तो मान लीजिए अजमेर एरिया है यानी अजमेर सिटी है जिसको मुझे एक्सक्लूड करना है अपनी टारगेटिंग में से, तो आप यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर एक रेड सर्कल बन के आ गया है और यहाँ पर क्रॉस आ गया है, यानी पूरे राजस्थान को मैं टारगेट कर रहा हूँ, लेकिन राजस्थान में ये जो एरिया है, इतना जो एरिया है वहां पर मेरा ऐड नहीं दिखाई देगा। यानी जिन लोगों के जो location है वो इस एरिया के अंडर आती है उन लोगों को मेरा ऐड नहीं दिखाई देगा। इसी तरह से मैं और सिटीज़ को टारगेट कर सकता हूँ। फॉर एग्जाम्पल मुझे दूसरी सिटी टारगेट करनी है जोधपुर, जिसको मुझे एक्सक्लूड करना है, तो मैंने जोधपुर राजस्थान इंडिया इसको सेलेक्ट किया। अब देखेंगे आप जोधपुर को भी मैंने एक्सक्लूड कर दिया। जैसे ही आप कोई भी सिटी लेते हैं, कोई भी एरिया लेते हैं, उसके बगल में आपको एक किलोमीटर का रेडियस दिखता है, इसको आप क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे currently city only cities within radius, एक रेडियस, ये जो पूरा सर्कल आप देख रहे हैं इसको बड़ा या छोटा कर सकते हैं। तो अभी बाय डिफॉल्ट ये 40 किलोमीटर्स है, यानी एक सेंटर पॉइंट लिया फेसबुक ने और उस सेंटर पॉइंट से 40 किलोमीटर का एक रेडियस उसने कवर कर लिया। आप इसको बड़ा करना चाहते हैं, मान लीजिए आप चाहते हैं कि अजमेर के आसपास के और भी जो एरिया है वो भी नहीं आए, तो आप बड़ा कर दीजिए, तो ये जो सर्कल है वो थोड़ा और बड़ा हो जाएगा, यानी आपकी जो टारगेटिंग है वो और आप रेडियस जो है वो बढ़ा सकते हैं। अब आप चाहे इस लोकेशन को इंक्लूड करें या एक्सक्लूड करें, ये आपकी मर्जी है। तो यहाँ पर दो ऑप्शन आपको मिलते हैं, इंक्लूड और एक्सक्लूड का। तो ये आपको समझ में आया। और हर पर्टिकुलर प्लेस के आगे आपको इस तरह से किलोमीटर का रेडियस मिलता है ताकि आप इस सर्कल को बड़ा या छोटा कर पाएं। अब यहाँ पर देखते हैं कि अगर आप कोई भी लोकेशन लेते हैं उसके आगे एक ड्रॉप डाउन का मार्क है, ये देखिए यहाँ पर इंक्लूड है, मतलब अगर आपने वैसे तो इसको एक्सक्लूड कर रखा है, लेकिन आप इसको इंक्लूड करना चाहते हैं तो आपको क्रॉस करने की जरूरत नहीं है, सिर्फ यहाँ पर क्लिक कीजिए और ये हो जाएगा एक्सक्लूड से वापस इंक्लूड। ये देखिए जोधपुर अब मेरी टारगेटिंग में आ गया है। क्लियर है दोस्तों? तो इस तरह से आप इंक्लूड और एक्सक्लूड का जो फीचर है वो चेंज कर सकते हैं, वो यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं इसको अब हटाता हूँ और फटाफट से एक और वापस से लेता हूँ। तो मान लीजिए मेरे को अब पिन कोड वाइज लेना है, जो मैंने आपको बताया था कि पिन कोड वाइज ले सकते हैं। तो मान लीजिए पिन कोड आपको एंटर करना है, तो यहाँ पर आप पिन कोड जो है वो एंटर कर सकते हैं और उस पिन कोड पर जो एरिया है वो आपको दिखेगा कुछ इस तरह से। तो यहाँ पर मैं एक्सक्लूड की जगह इसको इंक्लूड करता हूँ पहले तो, and three two zero two one four कुछ इस तरह का एरिया लेते हैं। तो जैसे मैंने इसको सेलेक्ट किया तो देखिए ये पूरा का पूरा एरिया जो है सेलेक्ट हो गया। ये एक पिन कोड का एरिया है, यानी इस इस पिन कोड में इतने लोग रहते हैं। अब यहाँ पर आपको जो है ड्रॉप डाउन पर अगर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको रेडियस का ऑप्शन नहीं मिलेगा क्योंकि पिन कोड फिक्स है, उसको आप बदल नहीं सकते। पिन कोड का एरिया फिक्स है, आप रेडियस तब बढ़ा या कम कर सकते हैं जब आप किसी पर्टिकुलर प्लेस के अराउंड जो एरिया है उसको बड़ा या छोटा करना चाहें। तो ये 302014 इस तरह से पिन कोड टारगेट, मान लीजिए आपकी लोकेशन का, आपकी दुकान कहीं यहाँ पर इस एरिया में है, अब इस पिन कोड के जितने भी लोग हैं इस पिन कोड में रहने वाले उन सबको आपका ऐड दिखेगा और वो आपकी दुकान पर अगर इंटरेस्टेड है तो आप आएंगे। तो इस तरह हो सकता है कैफे हो, दुकान हो, कोचिंग सेंटर हो, किसी भी टाइप का बिजनेस जो कि location specific, pin code specific है, उसको आप इस तरह से टारगेट कर सकते हैं। अब देखते हैं यहाँ पर एक थोड़ा बड़ा एरिया लेते हैं, पूरा का पूरा एक सिटी ले लेते हैं। तो मान लो यहाँ पर हम एक सिटी ले लेते हैं, मुंबई, एक पूरी सिटी ले लेते हैं और समझते हैं कि ऊपर वाले ये जो चार ऑप्शन है, यहाँ पर ये जो चार ऑप्शन है, इनका क्या मतलब है। सबसे फर्स्ट ऑप्शन है पीपल लिविंग इन और रिसेंटली इन दिस लोकेशन. इसका मतलब है कि मैंने जो लोकेशन सेलेक्ट की है, जैसे मैंने मुंबई सेलेक्ट किया है, तो मुंबई के अंदर रहने वाले लोग, यानी जो परमानेंटली मुंबई में रहते हैं, या फिर जो रिसेंटली इस लोकेशन में आए थे, जैसे मान लीजिए कि कोई you know पाँच दस दिन के लिए आया था, छः सात दिन के लिए आया था, लेकिन इस लोकेशन में अभी रिसेंटली वो आए थे या फिर शिफ्ट हुए, ये भी मान सकते हैं कि शिफ्ट हुए हैं या रिसेंटली इस लोकेशन में आते जाते रहते हैं, उन सबको मेरा ऐड दिखाई देगा। तो जो लोग रहते हैं परमानेंटली उनको भी दिखाई देगा और जो इस लोकेशन में अभी रिसेंटली थे या आए हैं उनको भी मेरा ऐड दिखाई देगा। ये होता है फर्स्ट ऑप्शन का मतलब। सेकंड ऑप्शन जो है people living in this location, सिर्फ वो लोग जो परमानेंटली इस लोकेशन में यानी मुंबई लोकेशन में रहते हैं, सिर्फ उन्हीं को मेरा ऐड दिखाई देना चाहिए। थर्ड ऑप्शन है people recently in this location, जो परमानेंटली नहीं रहते हैं लेकिन रिसेंटली इस लोकेशन में आए हैं या आए थे या फिर आते जाते रहते हैं इस लोकेशन में, उनको भी मैं टारगेट कर सकता हूं। फोर्थ ऑप्शन है people travelling in this location, ऐसे लोग जो इस लोकेशन में रहते नहीं है लेकिन ट्रैवल करते हैं, और ट्रैवल में भी वो जिनका घर एटलीस्ट इस लोकेशन से 200 किलोमीटर दूर है, वो फेसबुक इजीली डिटेक्ट कर लेता है आपके आईपी एड्रेस के बेस पे और आपके जो लोकेशन है उसके बेस पे। तो ऐसे लोग जो ट्रैवल करते हैं, ट्रैवलर्स हैं, टूरिस्ट हैं, वो लोगों को आप टारगेट कर सकते हैं। अब यहां पर ये चार ऑप्शन है, लेकिन इसका यूज केस सिनेरियो आपको समझना पड़ेगा। फर्स्ट ऑप्शन जो है वो आपके उस केस में काम आएगा जब आपका पर्टिकुलर वो सिटी से स्पेसिफिक बिजनेस है, यानी जो बिजनेस है वो उन्हीं लोगों से आ सकता है जो उस पर्टिकुलर सिटी में रहते हैं या फिर उस अभी सिटी में अभी अभी शिफ्ट हुए हैं। दूसरा option people living in this location, जो परमानेंटली रहते हैं। अब मान लीजिए कि जो people living in this location है, ठीक है, ये वो लोग हैं जो परमानेंटली इसी लोकेशन में रहते हैं। अब मान लीजिए आपका कोई ऐसा बिजनेस है, मान लीजिए आपका जैसे स्टोर है, ऑफलाइन स्टोर है, मॉल है, शोरूम है, या आपका इस तरह का बिजनेस है जिसके अंदर आप मुंबई में जो रहने वाले लोग हैं उनको पर्टिकुलर कोई सर्विस प्रोवाइड करते हैं। मान लीजिए you know कोई कोचिंग इंस्टीट्यूट है आपका, या फिर आपका कोई कैफे है, ठीक है, आपका कोई होटल है, तो इस तरह के जो बिजनेसेस हैं जो लोकेशन स्पेसिफिक है कि जो उन्हीं वही कस्टमर बन सकते हैं जो इस लोकेशन में रहते हैं, उनको आप टारगेट कर सकते हैं। थर्ड है people recently in this location, यानी ऐसे लोग जो यहाँ पर रहते नहीं है लेकिन एक पर्टिकुलर अभी इस लोकेशन में आए हैं, यानी आप कह सकते हैं जैसे मान लीजिए अभी अभी शिफ्ट हुए हैं, बहुत सारे लोग जॉब के लिए जिसकी नई नई जॉब लगी है, किसी भी रीजन से मुंबई में शिफ्ट हुए हैं या आते जाते रहते हैं, तो ऐसे लोगों को अगर मान लीजिए आपका जैसे पेपर फ्राई टाइप बिजनेस है जो रेंट पे फर्नीचर देता है, फरलैंको है, पेपर फ्राई है, या फिर बिग बास्केट है, यानी ऐसे, क्योंकि ये बिजनेस क्या है, ये बिजनेस ऐसे हैं जो इन्हीं लोगों को टारगेट करेंगे जो रिसेंटली अभी आए, क्योंकि वो लोग मुंबई के बारे में ज्यादा नहीं जानते। वो लोग ऑनलाइन सर्च करेंगे कि भाई यहाँ पर ऑनलाइन फर्नीचर फर्नीचर कहाँ मिल सकता है, यहाँ पर ये शॉप कौन सी है, ये शॉप कौन सी है, तो ऐसे केस में उन लोगों को आप अपना ऐड दिखा सकते हैं। नेक्स्ट है people travelling in this location. अब जो टूरिस्ट है, ट्रैवल करते रहते हैं, उनको आप जैसे ओला का ऐड है, उबर का ऐड है, ओला रेंटल का है, जूम कार का है, इस तरह के ऐड दिखा सकते हैं। टूर्स एंड ट्रैवल के जो पैकेजेस है वो दिखा सकते हैं। इस तरह के लोगों को आप टारगेट कर सकते हैं। तो थोड़ा सा आपको you know study पहले करना पड़ेगा कि आपको किस, आपका जो बिजनेस है वो किस यूज के सिनेरियो में फिट बैठता है इन चारों में से। जिसमें भी आप बैठता है उस पर क्लिक कीजिए, लोकेशन को सेलेक्ट कीजिए, इंक्लूड एक्सक्लूड जो भी करना है वो कीजिए, और उसके बाद आपकी जो लोकेशन है वो डन हो जाएगी। आप देखेंगे यहाँ पर एक लास्ट ऑप्शन आपको दिख रहा है ब्राउज का। आपने कोई लोकेशन यहाँ डाली नहीं है लेकिन ब्राउज का ऑप्शन दिख रहा है, इस पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर आपको देखेंगे कि किस तरह से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। तो आप देखेंगे सबसे पहले कंट्रीज, कंट्रीज में भी देखिए पूरा का पूरा एशिया जो है वो आप टारगेट कर सकते हैं, अफ्रीका, Central America, Europe, यानी ये सारे कॉन्टिनेंट जो है वो आप टारगेट कर सकते हैं। इनके अंदर जो इंडिविजुअल कंट्रीज हैं वो भी आप टारगेट कर सकते हैं। तो ये ब्रॉडर एरिया है। रीजन्स वाइज कुछ डिवाइड उन्होंने किया है, जैसे free trade areas, app store region, emerging markets. Emerging markets में मान लीजिए आपका वर्ल्ड वाइड टारगेटिंग करते हैं, तो जो इमर्जिंग मार्केट्स हैं उनको आप यहाँ से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। इसमें इंडिया भी है, केनिया है, मलेशिया है, मैक्सिको है, फिलीपींस है। तो ये आप इस तरह से भी टारगेट कर सकते हैं क्योंकि फेसबुक ने ऑलरेडी जो है कैटेगराइज कर रखा है। और उसके बाद सेव लोकेशन है कि यहाँ पर आप अपनी एक लिस्ट बना सकते हैं। बार बार आपको वो चीज़ जो लोकेशन है उनको टारगेट करने की जरूरत नहीं है, आप लिस्ट बनाएं और बार बार उस लिस्ट को आप यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरह से आप ये सारे ऑप्शन कर सकते हैं। एक ऑप्शन और है यहाँ पे ड्रॉप पिन। इसका मतलब है मान लीजिए आप जो लोकेशन सेलेक्ट करना चाहते हैं वो आपको नहीं मिल रही है। फॉर एग्जांपल ऐसा कुछ हो जाता है कई बार कि फेसबुक पर आपको वो लोकेशन नहीं मिल रही है जिसको आप टारगेट करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पर थोड़ा जूम इन करता हूँ। मान लेते हैं कि मैं पर्टिकुलर थाने एरिया में, थाने एरिया में not Thane area sorry Vashi area में कोई पर्टिकुलर एरिया है, कोई पर्टिकुलर लोकेशन है, उसको पिन पॉइंट करना चाहता हूँ। जैसे मान लीजिए यहाँ पर इसी रोड पर यहाँ पर मेरी शॉप है, यहाँ हमारा स्टोर है या कोचिंग इंस्टीट्यूट है, कुछ भी है। तो मैं क्या करूँगा, ड्रॉप पिन, यहाँ से पिन को ड्रॉप कर दूंगा। तो पिन को मैंने लिया और यहाँ पर डाल दिया। तो अब ये एरिया में ये लोकेशन मेरी सेलेक्ट हो गई। तो अब मुझे मुंबई सेलेक्ट करने की जरूरत नहीं है, मैं मुंबई को हटा सकता हूँ और इस एरिया के रेडियस, कितना रेडियस मुझे कवर करना है वो ले सकता हूँ। तो देखिए अभी 16 किलोमीटर है, मान लीजिए मुझे सिर्फ 2 किलोमीटर का रेडियस लेना है या 1 किलोमीटर का लेना है, तो मिनिमम देखिए यहाँ पर 1 किलोमीटर तक हम जा सकते हैं। तो यहाँ इसको 1 करने की कोशिश करते हैं, वन, मिनिमम 1, अभी ये ले नहीं रहा, मिनिमम 2 ले रहा है, लेकिन 1 तक हम जा सकते हैं। तो यहाँ पर जो एरिया है वो मैंने पिन पॉइंट कर दिया और उसके रेडियस में मैंने यहाँ पर डिफाइन कर दिया कि इस एरिया के चारों तरफ 2 किलोमीटर के या 1 किलोमीटर के रेडियस में हम लोग अब टारगेटिंग करेंगे हमारे यूजर्स को। तो इस तरह से जो फेसबुक पर टारगेटिंग है वो काम करती है। मैंने आपको माइक्रो लेवल से मैक्रो लेवल तक सारा बता दिया है। पहले आपको अपना यूज केस समझना पड़ेगा, क्योंकि एड्स बनाना बड़ी बात नहीं है, एड्स को चलाना बड़ी बात नहीं है, लेकिन समझना जरूरी है कि किस ऑडियंस को टारगेट कर रहे हैं, किस लोकेशन को टारगेट कर रहे हैं। अगर वो होमवर्क पहले अच्छे से कर लोगे तो आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो दोस्तों इस वीडियो के लिए इतना ही। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अपना ध्यान रखें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें और देखते रहें My Online Master.